जी, सर्वप्रथम मैं परमेश्वर पिता को हृदय से धन्यवाद देता हूँ कि ये सुंदर समय परमेश्वर पिता ने फिर से मुझको दिए कि आज मैं फिर से आज इस लॉर्ड्स डे में, प्रभु का दिन जो है संडे, आज इस संडे के दिन में मैं आप सबके साथ जुड़ सका और मुझको बहुत खुशी होती है और बहुत गर्व महसूस होता है कि मैं और आप हम अनुग्रह के हिस्सा हैं, हम अनुग्रह के पार्ट हैं और इस अनुग्रह की जनरेशन में मैं और आप हम अपने प्रभु यीशु मसीह के बारे में जानने के लिए, सीखने के लिए और यीशु मसीह को देखने के लिए हम एक साथ इकट्ठे होते हैं। इसलिए मैं परमेश्वर पिता को इस समय के लिए मैं हृदय से धन्यवाद देता हूँ और आप सबको धन्यवाद देता हूँ कि आप लोगों ने फिर से मुझको यहाँ पे इनवाइट किए कि मैं आप सबके साथ अनुग्रह का सुसमाचार बांट सकूँ। आज का जो वचन परमेश्वर पिता ने मुझको दिया, जो मैं आप लोगों के साथ बांटूंगा, ये आज के लिए मैं ऐसा विश्वास करता हूँ कि ये बहुत ज़्यादा नेसेसरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरतमंद वचन है जो आज मेरे और आपको इसकी बहुत ज़रूरत है। और ये वचन है कि हमको प्रभु यीशु मसीह के अनुग्रह में विश्राम करने की ज़रूरत है। एक चीज़ को आप हमेशा से ध्यान रखिए और हमेशा से इसे कहीं किसी जगह पर लिख करके रख लीजिए कि जब हम कार्य करते हैं तब परमेश्वर पिता विश्राम करते हैं, परंतु जब हम विश्राम करते हैं तब परमेश्वर पिता काम करते हैं। आज का यही वचन परमेश्वर पिता मेरे और आपके द्वारा मेरे और आपके साथ परमेश्वर पिता शेयर करेंगे। मैं तो सिर्फ एक डिलीवरी बॉय हूँ, मैं सिर्फ जो वचन परमेश्वर ने दिया मैं उसे आप सबके साथ डिलीवर करता हूँ, मैं शेयर करता हूँ। बोलने वाले प्रभु यीशु मसीह हैं और प्रभु यीशु मसीह चाहते हैं कि आज आप प्रभु यीशु मसीह के अनुग्रह में विश्राम करें। विश्राम करने का बहुत से भाई बहन ऐसा अर्थ लगा लेते हैं। विश्राम करने का मतलब ये बहुत से भाई बहन सोचते हैं कि कुछ काम मत करो, लेजी जैसे बस आराम से पड़े रहो, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं अलाल, अलाल जैसे बस बैठे रहो और कुछ भी काम ना करो। नहीं, जो शब्द है विश्राम, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं रेस्ट, रेस्ट का मतलब बाइबल में ये नहीं होता कि कुछ भी मत करो। रेस्ट का मतलब होता है, जब आप पढ़ेंगे रोमियो उसके 8वें अध्याय में, तो वहाँ पे आपको मिलेगा कि और जितने परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलते हैं वे सब परमेश्वर के पुत्र हैं। तो रेस्ट का मतलब, विश्राम के जीवन का मतलब होता है परमेश्वर के आत्मा के चलाए चलना, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं होली स्पिरिट लेड एक्टिविटीज़ और होली स्पिरिट लेड लाइफ, पवित्र आत्मा के द्वारा चलाए जीवन। आज आप अपने जीवन में, मैं ऐसा विश्वास करता हूँ आप में से बहुत से लोग इस चीज़ को एक्सपीरियंस करते होंगे अपने जीवन में कि कई बार ऐसा होता है कि आप में से बहुत से लोग जो वर्क करते हैं, जो काम करते हैं, उसमें बहुत ढेर सारी तकलीफ़ों को, परेशानी को, नाना प्रकार की डिप्रेशन को आप फेस करते हैं।
सपोज़ कल आपको कुछ अपनी कंपनी में या जिस जगह पे आप काम करते हैं वहाँ पे आपको किसी प्रकार का प्रेजेंटेशन देना है, किसी प्रकार का प्रोजेक्ट आपको देना है, तो उसमें जब आप उसकी तैयारी करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा डिप्रेशन होता है, तनाव होता है, अशांति होती है कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, मैं इसको कैसे डील करूं। और यही एक बेसिक कारण है जो मैं विश्वास करता हूं कि जिसके द्वारा, इस टेंशन के द्वारा, इस चिंता के द्वारा आज बहुत से प्रभु के लोग जो नाना प्रकार की हाई ब्लड प्रेशर से, नाना प्रकार की लो ब्लड प्रेशर और बहुत ढेर सारी डिजीज़ेस हैं जो इस स्ट्रेस के द्वारा, चिंता के द्वारा ये सारी चीज़ें उत्पन्न होती हैं। इसलिए आज आपको प्रभु के अनुग्रह में विश्राम करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बाइबल मेरे और आपको बताती है, जब आप बोलेंगे कि अर्पित तुम रेस्ट करने के लिए बोल रहे हो, तो बाइबल मेरे और आपको ये बोलती है कि परमेश्वर पिता ने आदम को बोला कि जब तक तू अपने पसीने को भूमि पर नहीं गिराएगा तो रोटी खाने ना पाएगा। और तुम बोल रहे हो अर्पित कि हम विश्राम का जीवन जिए, तो ये कैसे होगा? मैं आपको बाइबल से ही क्लियर करना चाहता हूँ सारी चीज़ें, क्योंकि हमेशा आप याद रखिए कि बाइबल ही बाइबल की व्याख्या करती है। Bible interprets Bible. हर एक चीज़ों का उत्तर हमको बाइबल से ही मिलता है और बाइबल को जब हम ओपन करते हैं तो पवित्र आत्मा उसको समझने में हमारी अगुवाई करते हैं। जब परमेश्वर पिता ने आदम को बोला, वो श्राप था, वो कर्ज था, क्योंकि आदम और हवा ने ज्ञान के वृक्ष में से फल खाया था। और जब उन्होंने ज्ञान के वृक्ष में से फल खाया तब परमेश्वर ने उन्हें श्राप दिया था कि तू जब तक अपने पसीने को भूमि पर ना गिराएगा तू खाने ना पाएगा। वो था क्रिएशन, सृष्टि की रचना। पर जब परमेश्वर पिता ने प्रभु यीशु मसीह को इस पृथ्वी पर भेजे तो प्रभु यीशु मसीह छुटकारे के कार्य के लिए आए थे, जिसको हम बोलते हैं the work of redemption, छुटकारे का कार्य। और यीशु मसीह को संसार को बनाने के लिए यीशु मसीह को सिर्फ बोलने की आवश्यकता थी कि उजियाला हो जा और उजियाला हो गया, परंतु संसार को रिडीम करने के लिए, संसार को छुड़ाने के लिए प्रभु यीशु मसीह को अपने लहू बहाने की आवश्यकता थी। तो प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी पर आए। और क्या आपको पता है कि प्रभु यीशु मसीह सबसे पहला जगह, सबसे पहला एरिया जहां प्रभु यीशु मसीह ने हमको छुड़ाया, हमको रिडीम किया, मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक गार्डन था जो था ईडन गार्डन, अदन की वाटिका, जहाँ पे परमेश्वर ने श्राप दिया। वहीं पे एक दूसरा गार्डन था जो था गार्डन ऑफ गेत्सेमनी, हिंदी में हम बोलते हैं गतसमनी बाग। गेत्सेमनी गार्डन में प्रभु यीशु मसीह जो सबसे पहली जगह पे जहाँ पे अपना लहू शेड किए, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह के लहू में रिडीमिंग क्वालिटी है, छुटकारे की क्वालिटी है। जहाँ भी यीशु का लहू पड़ता है वो उसको रिडीम कर लेता है। जब आप पुराने नियम में आप देखेंगे तो जो काम 10 विपत्ति जो काम को नहीं कर सकी, वो मेमने का लहू ने उस काम को कर दिखाया। और वो जो मेमना था, वो फसह का जो पहला मेमना था, वो हमारे प्रभु यीशु मसीह की परछाई थी, प्रभु यीशु मसीह की शेडो शेडो थी। परमेश्वर पिता ने बताया कि सच्चा मेमना, मेरा प्रिय पुत्र, वो आने वाला है। 10 विपत्ति आई परमेश्वर पिता की ओर से। मूसा ने 10 विपत्ति को भेजा, परंतु फिरौन ने, जो कि शैतान का एक पिक्चर है, परमेश्वर के लोगों को नहीं छोड़ा। पर जहाँ पे यीशु मसीह का लहू उनके दरवाज़ों पर लगाया गया, उनके अलंगों पर और चौखट पर, और वहाँ पे अलंगों और चौखट पर क्रॉस बनाया गया, और यीशु का क्रॉस जहाँ पे अप्लाई हुआ, यीशु का लहू, परमेश्वर के लोग वहाँ से फ्री हो गए, उन्होंने छुटकारा को प्राप्त किया। तो प्रभु यीशु मसीह जब गेथसेमनी गार्डन में जब वो प्रेयर कर रहे थे, तो बाइबल मेरे और आपको बताती है कि प्रभु यीशु मसीह का पसीना, स्वेट, प्रभु यीशु मसीह का पसीना लहू की बड़ी बड़ी बूंद बन करके भूमि पर गिर रहा था। प्रभु यीशु मसीह का लहू सबसे पहली बार जहाँ पे मिंगल हुआ, जहाँ पे प्रभु यीशु मसीह का लहू पहली बार जहाँ पे छुआया, वो था स्वेट, पसीना। और पसीने के साथ छुआ करके वो जो लहू था वो भूमि पर गिरा। और परमेश्वर ने क्या श्राप दिया था कि जब तक तू अपने पसीने को भूमि पर नहीं गिराएगा तू खाने ना पाएगा। नए नियम में जब प्रभु यीशु मसीह आए, अपने लहू से प्रभु यीशु मसीह ने मेरे और आपको उस स्वेट से, उस कर्स से, वो श्राप से प्रभु यीशु मसीह ने मेरे और आपको रिडीम कर लिया। तो इसका ये मतलब नहीं कि जब हम रिडीम हो गए तो हम मेहनत नहीं करेंगे। हम मेहनत करते हैं, हम वर्क करते हैं, पर हम विश्राम के पोजीशन से, विश्राम के स्थान से हम वर्क करते हैं, क्योंकि हमको पता है कि यीशु ने कार्य को पूरा कर दिया है, क्योंकि हमको पता है कि हमारे सारे पाप यीशु के लहू से क्षमा हो गए हैं, हमको पता है कि हमारे पास परमेश्वर का पक्ष है, हमको पता है कि परमेश्वर पिता हमसे प्रेम करते हैं। और जब हमको ये सारी चीज़ें पता है तो ये सारी चीज़ें हमको हिम्मत देती है, हमको साहस देती है कि हम और भी अधिकाई के साथ हम मेहनत करें, हम वर्क करें कि परमेश्वर के राज्य की नाम की महिमा, यीशु मसीह के नाम की महिमा सारे संसार में हमारे जीवन के द्वारा वो ज्योति चमके और यीशु के नाम की महिमा होने पाए। तो परमेश्वर पिता ने प्रभु यीशु मसीह को भेजा और यीशु मसीह ने अपने लहू से मेरे और आपको रिडीम कर लिया, मेरे और आपको प्रभु यीशु मसीह ने छुड़ा लिया। तो हमारा काम है उस अनुग्रह में विश्राम करना, क्योंकि जब आप विश्राम करेंगे तब परमेश्वर पिता वर्क करेंगे। परंतु जब आप बोलेंगे कि नहीं मैं वर्क करूंगा, मुझे काम करना है, मुझे ये करना है, अपने जीवन को सुधारना है, चाल चलन को सुधारना है, ये करना वो करना, तब परमेश्वर पिता बोलेंगे ठीक है, तुम अपना बेस्ट ट्राई करो और जब नहीं होगा तब तुम मेरे पास आना। और जब आप विश्राम करते हैं तब परमेश्वर पिता कार्य करते हैं। और इन सारी बातों का भी हम परमेश्वर के वचन से हम देखेंगे। मैं कुछ बाइबल में जब हम पढ़ते हैं तो एक कहलाता है लॉ ऑफ हर्म्यूनेटिक्स। जब थियोलॉजी की पढ़ाई की जाती है तो उसमें यह आता है law of hermeneutics. Law of hermeneutics का मतलब होता है जितनी बाइबल में जो नाम आती है, सबसे पहली बार नाम आता है, चाहे आखिरी बार नाम आया या कोई भी नाम आता है, उसकी जब पढ़ाई की जाती है वो कहलाता है लॉ ऑफ हर्म्यूनेटिक्स।
मैं आपके साथ एक बहुत ही सुंदर सा इवेंट बाइबल में से शेयर करना चाहूँगा, उसके इब्रानी को, उसके हिब्रू को, क्योंकि आपको पता होगा कि हमारी जो बाइबल है, पुराना नियम, वो इब्रानी में लिखा गया। तो लॉ ऑफ फर्स्ट मेंशन, जो चीज़ें बाइबल में सबसे पहली बार आती है और जो चीज़ें बाइबल में सबसे आखिरी बार आती है, चाहे वो नाम है, चाहे वो कोई घटना है, चाहे वो कोई नंबर है, हर एक चीज़ों का महत्व होता है। तो जो चीज़ें पहली आ रही है, पहली बार आ रही है और आखिरी बार आ रही है, उसका विशेष महत्व होता है। तो बाइबल में सबसे पहली बार परमेश्वर पिता ने जब अपने आप को, परमेश्वर यहोवा पिता ने अपने आप को प्रकट किया, यहोवा राफा, मैं तुम्हारा चंगा करने वाला परमेश्वर हूँ। तो जब परमेश्वर ने अपने आप को प्रकट किया, मैं तुम्हारा चंगा करने वाला परमेश्वर हूँ, तो वहाँ पे जब हम इब्रानी को, हिब्रू को जब हम देखते हैं कि राफा कैसे लिखाता है, तो राफा लिखने में तीन इब्रानी शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तीन इब्रानी शब्द, और इब्रानी जो है वो राइट से लेफ़्ट की ओर लिखा जाता है। जैसे हम हिंदी को हम लिखते हैं, हिंदी को हम लेफ़्ट से राइट की ओर लिखते हैं, परंतु इब्रानी को उल्टा लिखा जाता है, दाईं ओर से चालू करके बाईं ओर लिखा जाता है इब्रानी को। तो उसमें तीन इब्रानी शब्दों का प्रयोग किया गया है राफा के लिए। वो पहला शब्द है रैश, दूसरा शब्द है फे और तीसरा शब्द है आलिफ। रैश, फे, आलिफ, जिसका मतलब होता है राफा, और राफा का मतलब होता है चंगाई, मैं तुम्हारा चंगा करने वाला परमेश्वर हूँ। ये जो शब्द है राफा, ये एक दूसरे इब्रानी शब्द से आया जिसको हम बोलते हैं रूट हिब्रू वर्ड। ये एक दूसरे इब्रानी शब्द से आया है और वो इब्रानी शब्द है रफाह। राफा जैसे हम लिखते हैं राफा, तो राफा में आखिरी में हा लग जाता है, तो वो कहलाता है रफाह, रफाह। और जब हम इसको इब्रानी में लिखते हैं तो एक शब्द बदल जाता है। इसे रफाह को इब्रानी में लिखा जाता है रैश, फे, और जो आलिफ था, आलिफ की जगह में आ जाता है हे। इब्रानी जो अल्फ़ाबेट होती है उसका जो पांचवा अक्षर है, पांचवा जो लेटर है वो है हे, और हे जो है ये अनुग्रह का सिंबल है, अनुग्रह का पहचान है। तो रैश, फे, हे, इसका मतलब होता है रफ़ाह। और बहुत इंटरेस्टिंग है कि रफ़ाह का मतलब होता है विश्राम करना। और विश्राम, ये इब्रानी में ये लिखा हुआ है, विश्राम से ही आती है चंगाई। रफ़ाह, रफ़ाह से ही इब्रानी शब्द आया राफा, यहोवा राफा, जिसका मतलब होता है मैं तुम्हारा चंगा करने वाला परमेश्वर हूँ। तो जब आप परमेश्वर के अनुग्रह में विश्राम करते हैं, चंगाई वहाँ पे अपने आप फ्लो होती है। और बाइबल मेरे और आपको बताती है कि किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह, जब लोग विश्राम करते थे तब प्रभु यीशु मसीह चंगा करते थे। तो क्या आप तैयार हैं उस अनुग्रह से भरे हुए प्रभु यीशु मसीह को वचन में देखने के लिए कि किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह भलाई करते हुए फिरे और हर एक को चंगा करते हुए फिरे जो शैतान के सताए हुए थे, क्योंकि परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह के साथ थे। तो बाइबल मेरे और आपको बताती, सबसे पहले हम देखते हैं सुसमाचार में, और हमेशा जब आपको प्रभु यीशु मसीह को देखना है, उनको जानना है, मैं हमेशा से रिकमेंड करता हूँ कि आप सुसमाचार में जाइए, क्योंकि सुसमाचार प्रभु यीशु मसीह की बायोग्राफी है। मत्ती, मरकुस, लूक, यूहन्ना। और बहुत जल्दी, अब एक महीना भी नहीं रहा, अब मैं बहुत जल्दी मैं और आप हम फिर से हम क्रिसमस को सेलिब्रेट करने वाले हैं, हम क्रिसमस मनाने वाले हैं। और क्रिसमस का जो मुख्य उद्देश्य है वो उद्देश्य ये है कि प्रभु यीशु मसीह मेरे और आपके लिए आए इस पृथ्वी पर, और प्रभु यीशु मसीह के लहू के द्वारा मेरे और आपके सारे पाप क्षमा हो चुके हैं और एक असीम शांति मेरे और आपके अंदर में है। इसे ध्यान से समझिए कि यदि आपका 1 करोड़ रुपए का कर्ज है, 1 करोड़ रुपए आपका उधारी है और वो अभी तक वो चुकाया नहीं गया है, तो आपके मन में कहीं ना कहीं एक प्रकार का चिंता उसके लिए रहेगी कि अरे मेरा कर्ज अभी तक नहीं पटा। परंतु कोई दूसरा व्यक्ति आकर के बोलता है कि ठीक है, मैं तुमसे प्रेम करता हूँ और इसलिए कि मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, मैं तुम्हारे करोड़ रुपए के बदले मैं 10 करोड़ रुपए मैं चुकाऊंगा। तो आपको अंदर से वो असीम शांति मिलेगी कि मेरे सारे कर्ज माफ़ हो चुके हैं। उसी प्रकार से हमारे बहुत से पाप थे, प्रभु यीशु मसीह, क्रिसमस का यही उद्देश्य है। यदि हम ऐसा सोचते हैं कि क्रिसमस में हम सिर्फ खाना खाने जाते हैं, अच्छे कपड़े पहन लिए, थोड़ा सा नाच गा लिए, ये क्रिसमस है, नहीं। क्रिसमस का जो रियल मतलब है, जो असली खुशी है, वो ये है कि प्रभु यीशु मसीह आए, हमारे सारे कर्ज को जो कि 1 करोड़ थे, प्रभु ने क्रूस में 10 करोड़ रुपए अपने लहू के द्वारा प्रभु ने दाम चुकाया, हमारे सारे पापों को अपने लहू से वाइप आउट कर दिया, साफ कर दिया, क्लीन कर दिया। और प्रभु यीशु मसीह ने हमको एश्योरेंस दिया, हमको अनंत जीवन प्रभु यीशु मसीह ने दिया। और यही एक असीम शांति मेरे और आप में है। और जब मैं और आप ये जान रहे हैं कि मेरे और आपके सारे पाप यीशु के लहू के द्वारा क्षमा हो गए, मेरे और आपके भविष्य में अनंत जीवन है, तो ये मेरे और आपको खुशी देता है कि हम नाच और गाने के साथ हम क्रिसमस को सेलिब्रेट करें। ये क्रिसमस का रियल मतलब है। तो प्रभु यीशु मसीह इस पृथ्वी पर आए और सुसमाचार में हम प्रभु यीशु मसीह की पूरी सेवकाई को, पूरी मिनिस्ट्री को हम ट्रेस करने के लिए और हम देखने के लिए पाते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं मत्ती रचित सुसमाचार, और जब आप उसको पढ़ेंगे तो मत्ती रचित सुसमाचार उसके 12वें अध्याय में आपको मिलेगा कि प्रभु यीशु मसीह एक आराधनालय में जाते हैं और वो कौन सा दिन था? वो सब्त का दिन था। सब्त का दिन जो था ये विश्राम का दिन था। आज यदि आपकी बाइबल में सब्त लिखा होगा तो वहाँ पे आप ध्यान देंगे कि छोटा सा स्टार बना होगा और फुट नोट में जब आप नीचे देखेंगे तो आपको मिलेगा वहाँ लिखा है विश्राम का दिन, रेस्ट का दिन। आपको कुछ भी काम नहीं करना, उस दिन आपको विश्राम करना है। तो सब्त के दिन प्रभु यीशु मसीह आराधनालय में गए और जब प्रभु यीशु मसीह आराधनालय में गए तो वहाँ पे एक व्यक्ति था, उस व्यक्ति का हाथ सूखा हुआ था।
जिसको बाइबल बोलती है इंग्लिश में विथर्ड हैंड, सूखा हुआ था उसका हाथ। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जब हम बाइबल को देखते हैं किस प्रकार से परमेश्वर पिता लोगों के टैलेंट को परमेश्वर पिता उपयोग करते थे। लूका रचित सुसमाचार को जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा लूका जो था वो एक डॉक्टर था, एक फिजिशियन था। और लूका ने लूका रचित सुसमाचार को और प्रेरितों के काम, इन दो पुस्तकों को लूका ने लिखा। तो लूका एक डॉक्टर ही है, वो बता सकता है कि आपके शरीर में किस जगह पे क्या तकलीफ़ है और किस जगह पे एग्जैक्टली वो तकलीफ़ है। तो मत्ती रचित सुसमाचार में बाइबल हमको बताती है कि उसका हाथ सूखा हुआ था, पर लूका रचित सुसमाचार, क्योंकि लूका डॉक्टर था, लूका बताता है कि उसका दाहिना हाथ सूखा हुआ था, राइट हैंड उसका विथर्ड था, सूखा हुआ था। और राइट हैंड जो है, दाहिना हाथ जो होता है, ये एक वे ऑफ लाइवलीहुड है, ये जीविका कमाने का एक साधन है दाहिना हाथ। दाहिना हाथ एक धार्मिकता का प्रतीक भी होता है। जब आप देखेंगे पुराने नियम में आप पढ़ेंगे तो याकूब का जो सबसे छोटा बेटा था बिन्यामिन, जब बिन्यामिन पैदा हुआ तो पैदा होते होते उसकी जो माता थी राहेल, उसकी मृत्यु हो जाती है। और जब उसकी मृत्यु हो जाती है तो अपनी आखिरी सांसों में राहेल उसका नाम रखती है बेनोनी। बेनोनी का मतलब होता है मेरे दुख का पुत्र, मेरे विलाप का पुत्र। परंतु याकूब उसके नाम को बदल देता है, बेनोनी से उसके नाम को बिन्यामिन रख देता है, बेंजामिन। और बेंजामिन का मतलब होता है the son of my right hand, मेरे दाहिने हाथ का पुत्र, मेरी धार्मिकता का पुत्र, मेरे दाहिने हाथ का पुत्र। तो दाहिना हाथ जो है ये सामर्थ को रिप्रेजेंट करता है, हिम्मत को रिप्रेजेंट करता है, अथॉरिटी को रिप्रेजेंट करता है दाहिना हाथ। तो वो व्यक्ति का दाहिना हाथ सूखा हुआ था, इसका ये मतलब है कि वो अपना जीविका भी नहीं कमा पा रहा था, वो अपना जीवन भी नहीं जी पा रहा था, वो किसी प्रकार के काम अच्छे तरीके से नहीं कर पा रहा था, क्योंकि उसका धर्म का हाथ यदि हम कहें सीधे शब्दों में वो खराब था। प्रभु यीशु मसीह वहाँ पे आए तो जो फरीसी थे, सदूकी और फरीसी, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, सदूकी और फरीसी प्रभु यीशु मसीह के पास आकर के पूछते हैं कि क्या सब्त के दिन चंगा करना उचित है या नहीं। अब ध्यान दीजिए, सदूकी और फरीसी को बहुत अच्छे से पता था कि प्रभु यीशु मसीह इस योग्य हैं और वो चाहते हैं उस व्यक्ति को जिसका हाथ सूखा हुआ था उसको चंगा करने के लिए। जैसे कि मत्ती 8वें अध्याय में आप पढ़ेंगे तो वो जो व्यक्ति था जिसको कोढ़ की बीमारी थी, प्रभु ने उसके हाथ को छू करके बोला, मैं चाहता हूँ, I am willing and more than able to heal you, मैं चाहता हूँ तुझे चंगा होना। तो उसी प्रकार से फरीसी बहुत अच्छे से जानते थे कि प्रभु यीशु मसीह के पास सामर्थ है और प्रभु यीशु मसीह चाहते हैं कि आप स्वस्थ रहो, आप तंदुरुस्त रहो, आप भले चंगे रहो। प्रभु चाहते थे कि वो जो हाथ जिसका हाथ सूखा हुआ था, प्रभु चाहते थे कि वो चंगा हो। फरीसियों ने क्या प्रश्न पूछा? फरीसियों ने पूछा कि क्या सब्त के दिन चंगा करना उचित है या नहीं।
वो प्रभु यीशु मसीह की परीक्षा कर रहे थे। प्रभु यीशु मसीह ने उनसे बोला कि तुम में से कौन ऐसा है जिसकी एक भेड़ हो, एक भेड़ मात्र, एक भेड़ हो और सब्त के दिन वह गड्ढे में गिर जाए तो वह उसे ना निकाले। कौन तुम में से ऐसा है? एक्चुअली जो सदूकी और फरीसी थे उनके लिए व्यक्तियों का जीवन इम्पोर्टेंस नहीं रखता था, उनके लिए महत्व रखता था धन, संपत्ति, पैसा, नाम, शोहरत, ये सारी चीज़ें। क्योंकि जब आप ध्यान देंगे, यदि कोई फरीसी की भेड़ यदि गड्ढे में गिर जाती तो सब्त के दिन भी वो उसे निकाल लेता। क्यों? क्योंकि भेड़ के द्वारा उस फरीसी को फ़ायदा होता, भेड़ के द्वारा उसको मिल्क प्रोडक्ट मिलते, दूध मिलता, दही मिलती, ये सारी प्रोडक्ट मिलते। भेड़ के द्वारा उसको गर्म कपड़े मिलते, वुलन क्लॉथ्स उस फरीसी को मिलते। भेड़ के द्वारा वो उस भेड़ को वो परमेश्वर के लिए ऑफरिंग के लिए उपयोग कर सकता है, होम बलि, मेल बलि, पाप बलि के लिए। भेड़ को वो बेच करके वो जीविका अर्जित कर सकता है या पैसा कमा सकता है। तो भेड़ से उनको फ़ायदा था, उनको प्रॉफिट था, इसलिए वो भेड़ को सब्त के दिन भी गड्ढे से निकाल लेते थे। प्रभु यीशु मसीह ने बोला तो क्या ये व्यक्ति भेड़ से बढ़ कर के नहीं है? और प्रभु यीशु मसीह ने बोला अपना हाथ बढ़ा, और जैसे ही उसने अपना हाथ बढ़ाया वो पूरी तरीके से चंगा हो गया। उसका हाथ जो था सूखा हुआ था वो पूरी तरीके से हील हो गया, चंगा हो गया, भरपूर हो गया। यहाँ पे प्रभु यीशु मसीह ने उसे चंगाई बस प्रदान नहीं की, परंतु प्रभु यीशु मसीह ने उसको जीविका कमाने की शक्ति दी। प्रभु ने उसके दाहिने हाथ को प्रभु ने चंगा किया, उसके अथॉरिटी को, उसके अधिकार को प्रभु यीशु मसीह ने उसे वापस लौटाया कि उसके द्वारा वो जीविका अर्जित करे और उसे कमा अपने लिए जीविका अर्जन करके वो अपने जीवन को बहुत अच्छे से व्यतीत कर सके। तो ये काम प्रभु ने कब किया? सब्त के दिन, जब सब लोग विश्राम करते हैं सब्त के दिन, तब प्रभु यीशु मसीह वहाँ पे काम किए और काम करके प्रभु यीशु मसीह ने उस सूखे हाथ वाले व्यक्ति को प्रभु ने चंगाई प्रदान की। जब आप ध्यान देंगे, मैं सब्त का दिन आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत से भाई बहन सोचते हैं कि सब्त का दिन संडे होता है। नहीं प्रिय भाई और बहनों, सब्त का दिन सैटरडे को बोला जाता है। अभी भी जब आप इसराइल जाएंगे, जब मैं इसराइल गया हुआ था, मैंने इसे बहुत बारीकी से मैंने इसे ध्यान दिया कि फ्राइडे, शुक्रवार की शाम को 6 बजे वहाँ सब्त लग जाता था और सब्त लगने के बाद वो दिन भर, रात भर और सुबह पूरे सैटरडे को शाम 6 बजे तक उनका सब्त चलता था। और सब्त के दिन में इसराइली कुछ भी काम नहीं करते हैं, वो बहुत अच्छे से रिलैक्स करते हैं, इंजॉय करते हैं उस दिन को। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि ये जो फरीसी थे ये स्वयं अपने द्वारा ये आज्ञाओं को, कमांडमेंट्स को ये बनाया करते थे। देखिए, आज आज्ञा पालन और ये सारी चीज़ें करना हमारा काम नहीं है। प्रभु यीशु मसीह ने हमारे लिए आज्ञाओं को पूरा किया है क्रूस में। हमारा काम है प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करना। पर इस पॉइंट को क्लियर करने के लिए मैं आज्ञाओं में से आपको क्लियर करूंगा। जब आप पढ़ेंगे निर्गमन उसके 20वें अध्याय को, तो वहाँ पे आपको मिलेगा कि परमेश्वर ने चौथी आज्ञा जब दी तो परमेश्वर पिता ने कहा कि तुम सब्त के दिन को पवित्र रख करके मानना, सब्त के दिन को पवित्र रख करके मानना। उसमें आप चेक कर लीजिए, परमेश्वर ने आगे पीछे कुछ भी नहीं कहा कि तुम सब्त के दिन ये कर सकते हो, ये नहीं कर सकते, ऐसा वैसा कर सकते हो, कुछ भी नहीं। उसे सिर्फ पवित्र रख करके मानना। ये फरीसी क्या करते थे, ये अपने मन के अनुसार ये आज्ञाएं बनाते थे, ये कमांडमेंट्स बनाते थे कि सब्त के दिन तुम यहाँ जा सकते हो, यहाँ नहीं जा सकते, सब्त के दिन तुम ये खा सकते हो, ये नहीं खा सकते, सब्त के दिन तुम ऐसा कर सकते हो, ऐसा नहीं कर सकते, सब्त के दिन तुम ये कर वहाँ जा सकते हो, यहाँ नहीं जा सकते। इसीलिए प्रभु यीशु मसीह ने उन्हें कहा, मत्ती रचित सुसमाचार में आपको पढ़ने को मिलेगा, प्रभु ने बोला कि तुम मनुष्यों की विधियों को, किसकी विधियों को? मनुष्यों की विधियों को धर्मोपदेश करके सिखाते हो। परमेश्वर ने नहीं बोला कि तुम ये करो वो करो ऐसा करो, नहीं, परमेश्वर ने बोला पवित्र रख करके उसे मानो, that's it. पर ये वहाँ पे आज्ञा जोड़ने लगे, ये करो वो करो, ऐसा करो ऐसा ना करो, ये स्वयं के द्वारा वहाँ पे आज्ञा जोड़ने लगे। प्रभु यीशु मसीह ने बोला कि तुम ऐसे बोझ को लोगों के ऊपर रखते हो और उसे स्वयं अपनी उंगलियों से भी सरकाना नहीं चाहते, तो ये क्या बोझ है? और जब प्रभु यीशु मसीह जब पहाड़ी उपदेश दे रहे थे तब प्रभु यीशु मसीह ने बोला, हे सारे बोझ से थके और दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। बहुत से भाई बहन इसको सोचते हैं कि जब हम काम करते हैं, या पढ़ाई करते हैं, तो जब हम थक जाते हैं तब हमको प्रभु के पास जाना चाहिए कि हमें विश्राम मिले। नहीं, प्रभु यीशु मसीह माउंट ऑफ बेटीट्यूड्स में जब पहाड़ी उपदेश दे रहे थे, प्रभु जानते थे कि ये लोग उन आज्ञाओं के द्वारा दबे हुए हैं, फरीसियों के द्वारा। फरीसी उनके ऊपर बोझ डालते थे कि तुम ये करो ये मत करो। प्रभु ने बोला तुम मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। प्रभु चाहते हैं कि आप विश्राम का जीवन जिए। स्ट्रेस, चिंता, तकलीफ, परेशानी, ये जीवन प्रभु हमको देने के लिए नहीं आए। प्रभु यीशु मसीह मेरे और आपको जीवन, यूहन्ना 10:10, जीवन और बहुतायत का जीवन प्रभु यीशु मसीह मेरे और आपको देने के लिए आए। तो प्रभु यीशु मसीह चाहते हैं कि आप उनके अनुग्रह में आप विश्राम करें। तो ये जो आज्ञाएं थी ये फरीसी अपने मन के अनुसार बनाते थे और इन्हें लोगों के ऊपर थोपते थे कि तुम ऐसा करो ऐसा करो, और वे स्वयं इसका पालन नहीं करते थे। प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस पे सारे कार्यों को प्रभु ने फिनिश किया। आज मेरा और आपका जीवन प्रिय भाई और बहनों, यहाँ से जब आप देखे होंगे रेस जो होती है, दौड़ जो होती 100 मीटर की दौड़, तो वहाँ पे एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है कि यहाँ से हमको 100 मीटर तक दौड़ना है। तो हमारा जीवन इस स्टार्टिंग पॉइंट से शुरू नहीं होता, जो फिनिश पॉइंट है, जो आखिरी लाइन है, वहाँ से मेरा और आपका जीवन शुरू होता है। पिछले बार जब मैं मैसेज शेयर कर रहा था आप लोगों के साथ, आपको याद होगा मैंने आपके साथ शेयर किया था, यूहन्ना रचित सुसमाचार में किसी ने प्रभु से पूछा कि परमेश्वर के काम क्या है, परमेश्वर के काम क्या है। प्रभु यीशु मसीह ने बोला परमेश्वर के काम यह है कि जिसे उसने भेजा है उस पर तुम विश्वास करो, अर्थात प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करो, यही परमेश्वर के काम है। जब आप परमेश्वर परमेश्वर पिता के प्रिय पुत्र प्रभु यीशु मसीह पर जब आप विश्वास करते हैं तब परमेश्वर पिता आपको आज्ञा पालन में 100/100, 100 आउट ऑफ 100 परमेश्वर पिता आपको आज्ञा पालन में देते हैं, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ही है जिसने सिद्ध और सही तरीके से परमेश्वर की हर एक आज्ञाओं का पालन किया। और क्रूस में जब प्रभु यीशु मसीह सेक्रीफाइस हुए, प्रभु ने चिल्ला करके बोला फिनिश्ड, यूहन्ना 19:30, पूरा हुआ। प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस से बोला, इब्रानी में कुला और यूनानी में टेटेलेस्टी, प्रभु ने बोला it is finished. सारी सारी बातें, सारी आज्ञा पालन, सारी चीज़ें पूरी हो गई। और जब आज हम प्रभु पर विश्वास करते हैं तो परमेश्वर पिता आज्ञा पालन में मेरे और आपको 100 आउट ऑफ 100 परमेश्वर पिता देते हैं, क्योंकि हमारा विश्वास उस पर है जिसने सारी आज्ञाओं को सिद्ध और सही तरीके से पालन किया। दूसरा इवेंट मेरे और आपको मिलता है कि लूका रचित सुसमाचार और उसका 13वां अध्याय जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा कि किस प्रकार से सब्त के दिन प्रभु यीशु मसीह ने, सब्त जो कि विश्राम का दिन था, रेस्ट के दिन में प्रभु यीशु मसीह ने एक स्त्री को प्रभु ने चंगाई प्रदान की। प्रभु यीशु मसीह एक आराधनालय में उपदेश दे रहे थे, प्रीच कर रहे थे। और जब प्रभु यीशु मसीह वहाँ पे प्रीच कर रहे थे तो वहाँ पे एक स्त्री थी, बाइबल मेरे और आपको बताती है, जिसको 18 वर्ष से दुर्बल करने वाली दुष्टात्मा उसे लगी हुई थी और 18 वर्ष से वो स्त्री झुकी हुई थी, या हम उसको दूसरे शब्दों में बोले वो कुबड़ी हो गई थी। और बाइबल ये बोलती है कि वो किसी भी तरीके से सीधी नहीं हो सकती थी, किसी भी तरीके से। और वो कौन सा दिन था? वो सब्त का दिन था। और सब्त के दिन में प्रभु यीशु मसीह वहाँ पे प्रीच कर रहे थे। जब आप यहाँ पे ध्यान देंगे कि जो आराधनालय जो होता था, आराधनालय में जब मैं इसराइल गया हुआ था तो मैंने एक आराधनालय में इस वीडियो को बनाया है नाजरत में, और अभी ये वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है। और मैं आपको बोलूँगा, मैं चाहूँगा आपको कि आप एक बार उस वीडियो को देखें, जिससे ये जो बातें हैं ये आपके सामने स्पष्ट हो जाएं। आराधनालय में जब आप उस वीडियो को देखेंगे, वो उसका रेप्लिका था। रेप्लिका मतलब उसका वैसे ही नासरत में एक आराधनालय बनाया गया जैसे प्रभु यीशु मसीह के समय में आराधना मिलेगा कि वहाँ पे सामने में बैठने के लिए पत्थर से ही काट करके सीट बनाई गई है बैठने के लिए। तो जितना पुरुष, जो पुरुष वर्ग होते थे वो उन सामने वाली बेंचेस में या सामने वाले पत्थरों पर सीट जो बनी हुई थी उसमें पुरुष वर्ग बैठा करते थे। परंतु जितनी जो महिलाएं होती थी, जितनी जो वुमेन्स होती थी, वो एक पर्दे के पीछे में बैठा करती थी। पर्दे के पीछे में जब आप इंडियन हिस्ट्री को, भारत के इतिहास को जब आप पढ़ेंगे, या आप जब टीवी में आपने देखा होगा तो आप ध्यान दिए होंगे कि जितना राजा रजवाड़े का जो राज दरबार होता था वहाँ पे पुरुष वर्ग सामने बैठते थे, परंतु जितनी रानियाँ होती थी और जितनी महिलाएं होती थी वो एक पर्दे के पीछे में वो बैठा करती थी।
पर्दे के पीछे में। उसी प्रकार से सेम जो सिनेगॉग होता था, जो आराधनालय होता था, वहाँ पे जितनी भी वुमेन्स होती थी, महिलाएं होती थी, वो पर्दे के पीछे में बैठा करती थी। और बाइबल मेरे और आपको बताती कि प्रभु यीशु मसीह जब उपदेश दे रहे थे, प्रभु यीशु मसीह ने उस कुबड़ी स्त्री को प्रभु यीशु मसीह ने देखा। नाउ प्रभु यीशु मसीह की आप उस अनुग्रह को सोचिए और उन अनुग्रह से भरी हुई आंखों को सोचिए और इमेजिन करिए कि किस प्रकार से प्रभु ने अपनी उस अनुग्रह भरी आंखों से उस पर्दे के पार होकर के प्रभु ने देखा कि एक है जिसको मेरी ज़रूरत है, जिसको मेरे अनुग्रह की ज़रूरत है। और जब मैं बाइबल में जब श्रेष्ठ गीत को जब मैं पढ़ता हूँ तो वो मुझे बहुत ब्यूटीफुल लगता है, जो हमारे प्रभु यीशु मसीह के बारे में है। श्रेष्ठ गीत उसके 5वें अध्याय में वहाँ पे बाइबल बोलती है कि उसकी आँखें, प्रभु यीशु मसीह की आँखें उन कबूतर के समान हैं जो अभी दूध में से नहा करके निकली हो और एक कतार में अपने झुंड में बैठी हो। वो आँखें जो कबूतर के समान है, जो अनुग्रह से भरी हुई है, उस आँखों ने, प्रभु यीशु मसीह की उन अनुग्रह से भरी हुई आँखों ने उस महिला को देखा, क्योंकि उसको प्रभु की ज़रूरत थी। ना प्रिय भाई और बहनों, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि बाइबल में ऐसी कोई भी चीज़ें नहीं है जिसका सिग्निफिकेंस ना हो। हर एक नाम, हर एक नंबर का विशेष महत्व होता है, विशेष सिग्निफिकेंस होता है। ये जो स्त्री थी ये 18 वर्ष से ये कुबड़ी थी, 18 वर्ष इसको दुष्टात्मा लगी हुई थी। 18 नंबर 18 जो है ये हमारी बाइबल में ये एंटी क्राइस्ट का नंबर है। एंटी क्राइस्ट का मतलब होता है मसीही विरोधी, मसीह विरोधी का ये नंबर है। 18 हमको कैसे मिलता है? जब आप जोड़ेंगे 6 + 6 + 6, जब आप 6 बार सॉरी जब आप 3 बार, जब आप 6 को जोड़ेंगे, 6 अंक को जब आप 3 बार जोड़ेंगे तो आपको 18 मिलेगा। 6 + 6 + 6 ये होता है 666। और ये 666 जो है वो मसीह विरोधी का नंबर है। तो ये एंटी क्राइस्ट को रिप्रेजेंट करता है, ये शैतान को रिप्रेजेंट करता है नंबर 18। और 18 में ही जब आप देखेंगे तो 18 में ही प्रभु यीशु मसीह, जब इसका ऊपर का थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट को आप पढ़ेंगे तो एक बार जब मैं इसको स्टडी कर रहा था इसी चीज़ को, परमेश्वर पिता ने एक बहुत सुंदर चीज़ मुझको परमेश्वर ने दिखाई अपने वचन में, और मैं आप सबके साथ इसको शेयर करना चाहूँगा। यही जो आप खोल करके रखें लूका 13, इसी का आप थोड़ा सा ऊपर को देखेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा कि एक अंगूर की बारी में एक अंजीर का वृक्ष लगा हुआ था, और उसके ऊपर में जब आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको मिलेगा कि किस प्रकार से शीलोह की गुम्मट 18 लोगों के ऊपर गिरी। अभी हमने देखा नंबर 18 क्या है। नंबर 18 जो है ये एंटी क्राइस्ट का नंबर है, मसीह विरोधी का नंबर है। और शीलो शीलो का मतलब होता है, शीलो हमारे प्रभु यीशु मसीह को रिप्रेजेंट करता है। यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके 9वें अध्याय को जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे पवित्र आत्मा ने हमको शीलो का अर्थ बताया है, और शीलो का अर्थ है भेजा हुआ, the sent one. प्रभु यीशु परमेश्वर पिता ने प्रभु यीशु मसीह को भेजा और प्रभु यीशु मसीह वो शीलो की गुम्मट उन 18 लोगों के ऊपर गिर करके उनको डिस्ट्रॉय कर दी। ये शो करता है कि क्रूस में प्रभु यीशु मसीह ने उस शैतान को और मसीह विरोधी को प्रभु यीशु मसीह ने डिस्ट्रॉय कर दिया, प्रभु यीशु मसीह ने डिफीट कर दिया। प्रभु यीशु मसीह की अनुग्रह से भरी आंखों ने उस महिला को देखा, उस पर्दे के पीछे जो कि बैठी हुई थी। अब आप क्या इमेजिन कर सकते हैं? अब आप एक पल के लिए मेरे साथ कल्पना करिए, वो जीवन 18 वर्ष से वो स्त्री झुकी हुई थी, कुबड़ी थी, और सिर्फ 18 वर्ष से जो उस स्त्री ने देखा था वो लोगों के पैरों को, लोगों के सैंडल को, चप्पल को, ज़मीन की धूल को, ज़मीन की गंदगी को 18 वर्ष से, क्योंकि बाइबल बोलती है वो किसी भी रीति से वो सीधी नहीं हो सकती थी, वहाँ पे लिखा हुआ है बाइबल में। मतलब 18 वर्ष से वो स्त्री सिर्फ गंदगी को और धूल को और जो भी चीज़ ज़मीन में थी उन सारी चीज़ों को वो देखा करती थी। क्या आप कल्पना कर सकते हैं ऐसे जीवन की? 18 वर्ष बहुत ज़्यादा होता है। 18 वर्ष से वो इस कंडीशन में थी। प्रभु यीशु मसीह ने उस स्त्री को बुलाया और प्रभु यीशु मसीह ने बोला, women you are loosed from your infirmity. स्त्री तू अपनी इस दुर्बलता से छूट गई है। और प्रभु ने अपना हाथ उसके ऊपर रखा और उसी घड़ी वो स्त्री सीधी हो गई। नाउ अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि वो सब्त का दिन था, विश्राम का दिन था। वो जो आराधनालय का वहाँ पे जो सरदार था वो रिसिया गया, वो गुस्सा गया, वो चिड़चिड़ा गया और रिसिया करके वो बोलने लगा कि क्या चंगे होने के लिए और भी 6 दिन है, काम करने के लिए 6 दिन है, उन 6 दिनों में आ करके चंगे हो, परंतु सब्त के दिन नहीं। <laughs> उसको ये मतलब नहीं था कि प्रभु ने एक स्त्री को जो कि उसके कहना चाहिए उसके चर्च की हिस्सा थी, क्योंकि उस समय वो चर्च नहीं था। मैं अभी प्रेजेंट लैंग्वेज को मैं उपयोग कर रहा हूँ क्योंकि आज मैं और आप हम चर्च के हिस्सा हैं, और एक पास्टर बहुत अच्छे से जानता है कि उसके चर्च में कितने प्रकार के लोग हैं जो कितने प्रकार की परेशानी से जूझ रहे हैं। तो वो जो सूबेदार था वो भी बहुत अच्छे से भली भांति जानता था कि ये स्त्री 18 वर्ष से ये कुबड़ी है, इसको दुष्टात्मा लगी हुई है। तो वो रिसिया कर उसको ये बात की खुशी नहीं थी कि 18 साल की दुष्टात्मा से ये छूट गई है, ये चंगाई पा गई है। उसको मतलब था उसके पुरखाओं के द्वारा, उन मनुष्यों के द्वारा जो विधि बनाई गई थी उस विधि को तोड़ा गया।
प्रभु यीशु मसीह ने उसे बोला। और एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि जब उसने बोला कि क्या काम करने के लिए, क्या करने के लिए, काम करने के लिए 6 दिन है, उन 6 दिन में आकर के चंगे हो। तो यदि हमारा जवाब परमेश्वर के वचन से उस आराधनालय के सूबेदार को होता तो हमारा जवाब ये होता कि 6 दिन काम करने के लिए तो हैं, परंतु इन 6 दिनों में चंगा करने वाला उस आराधनालय में ना था। सब्त के दिन में चंगा करने वाला प्रभु यीशु मसीह उस आराधनालय में था और सब्त के दिन जो कि विश्राम का दिन था, प्रभु यीशु मसीह ने उसे चंगाई प्रदान की। और प्रभु यीशु मसीह ने बोला, हे कपटियों, क्या सब्त के दिन तुम अपने बैलों को या अपने बैल और अपने गधे को थान में से खोल करके पानी पिलाने ना ले जाते हो? अगेन यहाँ पे प्रभु यीशु मसीह क्या बोले? बैल और गधे, जो कि उनकी जीविका का साधन था। इन फरीसियों को इन बैल और गधों के द्वारा इनको प्रॉफिट होता था, इनको पैसे मिलते थे। बैल के द्वारा ये खेतों में जोताई करते थे, गधों के द्वारा ये सामान लाद करके एक जगह से दूसरे जगह पर ले जाते थे, तो इसके द्वारा उनको पैसा मिलता था, इनकम होता था। तो सब्त के दिन ये वो सारे काम को कर सकते थे, परंतु प्रभु ने बोला तो क्या यह उचित ना था कि ये स्त्री जो कि अब्राहम की बेटी है, ये सब्त के दिन चंगाई को प्राप्त करे? प्रिय भाई और बहनों, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि प्रभु यीशु मसीह ने उस वुमेन को क्या बोला। प्रभु यीशु मसीह ने बोला इस स्त्री को जो कि अब्राहम की बेटी है। वाह, ये हमारे प्रभु यीशु मसीह है, अनुग्रह से भरे हुए। आज नेचुरल में शारीरिक तौर पर भले ही उस आराधनालय के लोगों ने उस वुमेन को देखा, उस स्त्री को देखा होगा कि ये पापी है, इसके जीवन में गलतियां हैं, इसको दुष्टात्मा पकड़ी हुई है, एक पल में प्रभु ने उसे चंगा किया और चंगा करके प्रभु ने बोला ये अब्राहम की बेटी है। हालेलुया, ये हमारे अनुग्रह से भरे हुए प्रभु यीशु मसीह है। आज नेचुरल संसारिक तौर पर भले ही लोग आपको देख करके बोलते हैं तुम पापी हो, तुम्हारे जीवन में गलतियां हैं, तुम्हारे जीवन में बुराई है, तुम्हारे जीवन में ये है वो है, तो प्रिय भाई और बहनों, वही आंखें उन कबूतरों के समान अनुग्रह से भरी हुई आंखें, लोग आपको पापी देख रहे परंतु यीशु की आंखें आपको उतना ही पवित्र देखती है जितना पवित्र यीशु मसीह है। यीशु की आंखें, परमेश्वर की आंखें आपको उतना ही धर्मी देखती है जितना धर्मी प्रभु यीशु मसीह है, क्योंकि यीशु के लहू के द्वारा आपके सारे पाप धुल करके साफ हुए हैं। और प्रभु यीशु मसीह आपको बोलते हैं कि तुम अब्राहम के बेटे और अब्राहम की बेटियां हो। और इसको मैं यदि और स्पष्ट करूं तो जब आप गलातियों उसके तीसरे अध्याय को आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे बाइबल बोलती है कि जब हम मसीह यीशु में हैं तो हम अब्राहम के सीड हैं, हम अब्राहम के वंश हैं।
ये प्रभु यीशु मसीह का वचन है, प्रभु यीशु मसीह की ये प्रॉमिस है। और प्रभु यीशु मसीह ने उसे चंगाई प्रदान की उस स्त्री को सब्त के दिन में। तो प्रभु यीशु मसीह ये बोल रहे हैं, उस सीधे शब्दों में प्रभु यीशु मसीह ये बोल रहे हैं कि जब सब कोई काम करते हैं, 6 दिन जब सब कोई काम करते हैं तब मैं विश्राम करता हूँ, और जब सब कोई विश्राम करते हैं तब मैं काम करता हूँ। और जब प्रभु यीशु मसीह काम करते हैं तो हर एक बंधन तोड़े जाते हैं, हर एक बीमारियाँ चंगी की जाती है, हर एक दुष्ट आत्माएं निकाली जाती है, हर एक प्रकार की तकलीफ़ों से लोगों को निजात मिलता है। क्योंकि जब प्रभु यीशु मसीह काम करते हैं तो प्रभु यीशु मसीह अनुग्रह से भर करके हर एक लोगों को छुटकारा प्रभु यीशु मसीह प्रोवाइड करते हैं। प्रभु यीशु मसीह चाहते हैं कि आप उनके अनुग्रह में विश्राम करो, क्योंकि जब आप विश्राम करोगे प्रभु यीशु मसीह वर्क करेंगे। और मैं आज आपको सिर्फ एक ही काम बोलूँगा प्रिय भाई और बहनों, यदि आपको काम करना ही है तो एक काम करिए। अभी इस मैसेज के बाद, इस सर्विस के बाद आप इब्रानियों उसके चौथे अध्याय को पढ़िए, जो कि पूरा विश्राम से भरा हुआ है। इब्रानियों चौथे अध्याय के 11वें पद में बाइबल बोलती है कि अतः हम उसके विश्राम में प्रवेश करने का हियाव करें या प्रयत्न करें। Let us labour to enter into the rest of the Lord. उसके विश्राम में प्रवेश करने का प्रयत्न करें। और ये इब्रानियों चौथा अध्याय ये कैसे ख़त्म होता है मैं आपको बताना चाहूँगा। इब्रानियों चौथा अध्याय ख़त्म होता है कि आओ हम हियाव के साथ हम अनुग्रह के सिंहासन के पास जाएं, हम अनुग्रह के सिंहासन के पास जाएं कि आवश्यकता के समय, ज़रूरत के समय हमको परमेश्वर से सहायता मिल सके। जब आप विश्राम करेंगे तब आपको ये हिम्मत मिलेगी, ये साहस मिलेगा कि आप अनुग्रह के सिंहासन के पास आ सके। इतना ही नहीं प्रिय भाई और बहनों, मैं पुराने नियम से आपके सामने इस बात को रखता हूँ कि जब परमेश्वर पिता ने दूसरी बार आज्ञा को परमेश्वर ने दिया, आप व्यवस्था विवरण में आपको पढ़ने को मिलेगा, जब दूसरी बार परमेश्वर ने आज्ञा दिया तब परमेश्वर पिता ने मूसा को बोला कि मूसा, तू इन आज्ञाओं को वाचा के संदूक में रखना और प्रायश्चित के ढकने से उसे ढांक देना, उसे बंद कर देना। और प्रायश्चित के ढकने को इब्रानी में बोला जाता है किप्पोरेत, और उसे इंग्लिश में बोला जाता है, इंग्लिश में बहुत सुंदर शब्द है और वो शब्द है मर्सी सीट, दया का सिंहासन। उसे दया के सिंहासन से बंद कर देना। और ये जो मर्सी सीट था ये करूबों के पंखों से ये ढका हुआ था। और परमेश्वर ने मूसा को बोला कि मैं उस दया के सिंहासन पर विराजमान हो करके करूबों के बीच से, वो जो दो करूब पंख फैलाए हुए थे, मैं दया के सिंहासन पर विराजमान हो करके करूबों के बीच से मैं तुझसे मिला करूँगा और तुझसे बातें किया करूँगा। ये पुराने नियम में परमेश्वर पिता ने बोला, और नए नियम में परमेश्वर ने बोला कि हमारे लिए कि जब हम उसके अनुग्रह में विश्राम करते हैं तो हमको हियाव होता है कि आओ हम दृढ़ता के साथ हम अनुग्रह के सिंहासन के पास जाएं। और यहाँ पे ध्यान दीजिए, बाइबल ये नहीं बोलती कि हम उसके न्याय के सिंहासन के पास जाएं, हम उसके न्याय के सिंहासन के पास जाएं कि परमेश्वर आपके एक एक पापों को गिने और आपको दंड दे। नहीं, परमेश्वर ने बोला नए नियम की नींव है ये। मैं हमेशा इस वचन को बोलता हूँ, इब्रानियों, इसे लिख लीजिए, इब्रानियों उसका 8वां अध्याय और उसका 12वां पद। यहाँ पे परमेश्वर पिता बोल रहे हैं, मैं उनके अधर्म के विषय में दयावंत होऊंगा और उनके पापों को फिर कभी स्मरण नहीं करूँगा। एक समय था जब यीशु के क्रूस में परमेश्वर ने हमारे पापों को स्मरण किया, और जब एक बार हमारे सारे पापों को परमेश्वर स्मरण कर चुके तो वही पापों को फिर से परमेश्वर पिता मेरे और आपके ऊपर दंडित नहीं कर सकते, मेरे और आपके लिए स्मरण नहीं कर सकते, क्योंकि वहाँ पे एक कानून लागू हो जाता है जिसको हम बोलते हैं लॉ ऑफ डबल जेपर्डी, जो कि हमारे भारत में भी ये कानून लागू है। दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 300 में ये दिया हुआ है कि एक बार कोई भी व्यक्ति कोई भी अपराध के लिए यदि वो एक बार दोषमुक्त हो गया या दोष सिद्ध हो गया तो उसी अपराध के लिए फिर से उसको दंड नहीं दिया जा सकता। एक बार जब प्रभु यीशु मसीह मेरे और आपके लिए जब बलिदान हो चुके, प्रभु यीशु मसीह में अपने आप में कोई भी पाप नहीं था, वो मेरे और आपके पाप थे जिसको परमेश्वर ने यीशु मसीह के ऊपर दंडित किया, तो वही पापों को फिर से मेरे और आपके लिए परमेश्वर पिता कभी स्मरण नहीं करेंगे। इसलिए आज मेरे और आपके पास ये हियाव है कि हम दृढ़ता के साथ हम अनुग्रह के सिंहासन के पास जाएं कि हमें ज़रूरत के समय में, आवश्यकता के समय में हमको अनुग्रह परमेश्वर की ओर से प्राप्त हो सके। फाइनली प्रिय भाई और बहनों, एक बहुत ही सुंदर प्रकाशन के साथ मैं इस मैसेज को मैं क्लोज़ करूंगा, इस सर्विस को क्लोज़ करूंगा, जो कि हाल ही में परमेश्वर पिता ने मेरे को अपने वचन में दिखाया। और मैं हमेशा आप सबको इस बातों को बोलता हूं कि आप हमेशा अपने लिए, अपने परिवार के लिए इफिसियों उसका पहला अध्याय और उसके 17वें पद को आप प्रार्थना करिए। वहाँ पे लिखा हुआ है कि परमेश्वर पिता अपनी पहचान में तुमको ज्ञान और प्रकाश की आत्मा दे। ज्ञान और प्रकाश की आत्मा का मतलब है कि कई बार जब आप बाइबल पढ़ते हैं तो हम उसे नेचुरली देख करके निकल जाते हैं, परंतु ऑल ऑफ सडन जब पवित्र आत्मा ज्ञान और प्रकाश की आत्मा के रूप में जब हमारे जीवन में प्रकट होते हैं तो पवित्र आत्मा वो चीज़ों को शो करते हैं जो कि हमने कभी नहीं देखा। और रिसेंटली अभी कुछ हफ्तों पहले ही, 3-4 हफ्ते पहले ही जब मैं परमेश्वर के वचन में मेडिटेट कर रहा था, एक बहुत ही ब्यूटीफुल प्रकाशन परमेश्वर ने मुझे दिया और इसे मैंने कभी नहीं नोटिस किया था और इस पद को मैं बचपन से मैं पढ़ते हुए आ रहा हूँ। और ये है गलातियों उसका 5वां अध्याय। आप में से बहुतों को ये पद और ये अध्याय पता होगा। गलातियों 5 उसका 19, शरीर के काम तो प्रकट हैं, अर्थात व्यभिचार, टोना, लूट, झगड़ा, ईर्ष्या, क्रोध, विरोध, वो पूरी वहाँ पे लिस्ट दी हुई है। मैं संडे स्कूल से मैं इस पद को मैं याद करते हुए आ रहा हूँ, मैं इसको मैं पद को मैं बोला करता था, परंतु कभी मैंने इस चीज़ को नोटिस नहीं किया जो अभी कुछ हफ्तों पहले परमेश्वर ने मुझे अपने वचन में दिखाया। और और मैं विश्वास करता हूं कि इस प्रकाशन के द्वारा निश्चित आप आशीषित होंगे। तो क्या आप तैयार हैं इस प्रकाशन को पाने के लिए? और वो प्रकाशन ये है, जब आप पढ़ेंगे गलातियों उसके 5वें अध्याय को और उसके 19वें पद को और उसके 22वें पद को, यहाँ पे परमेश्वर पिता ने मुझे बताया अपने वचन में से कि यहाँ पे 19वें पद में लिखा हुआ है शरीर के काम, शरीर के काम। 22वें पद में परमेश्वर पिता ने बताया, वहाँ पे लिखा हुआ है बाइबल में आत्मा का फल। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, दो शब्द हमारे पास आते हैं, काम वर्क, और दूसरा शब्द है फ्रूट, फल। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि जब आप काम करते हैं अपने शारीरिक, अपने सेल्फ एफर्ट के द्वारा, जिसको हम बोलते हैं स्वयं की धार्मिकता के द्वारा, जब आप काम करते हैं कि मुझे जीवन सुधारना है, मुझे धर्म के काम करना है, मुझे अपने चाल चलन को सुधारना है, मुझे ऐसा करना है, मुझे वैसा करना है, मुझे ये करना है, जब आप काम करते हैं तब शरीर के काम वहाँ पे प्रकट होते हैं। तो जब आप काम कर रहे हैं, आपकी धार्मिकता काम कर रही है, तो उसका परिणाम क्या है? उसका परिणाम है जो वहाँ पे पूरी लिस्ट दी हुई है, अर्थात व्यभिचार, टोना, झगड़ा, ईर्ष्या, क्रोध, विरोध, फूट, विधर्म, ये सारी लिस्ट कब है? जब आप अपने द्वारा अपने जीवन को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं। शरीर के काम, जब आप काम कर रहे हैं। और जैसे मैंने अभी नए नियम में परमेश्वर के वचन से शो किया कि परमेश्वर के काम क्या है, परमेश्वर के काम यह है कि जिसे उसने भेजा उस पर विश्वास करो। That's it, believe, यीशु मसीह पर विश्वास करो। वही बाइबल बोलती है आत्मा के फल। अब जब आप ध्यान देंगे, एक पेड़ जो होता है और एक डाली जो फल लाती है, वो डाली फल लाने के लिए उस डाली को क्या करना पड़ता है? वो डाली किसी प्रकार का मेहनत नहीं करती, किसी प्रकार के काम नहीं करती। फल लाने के लिए डाली को सिर्फ पेड़ से जुड़ा रहना पड़ता है। और जब डाली पेड़ से जुड़ी हुई है तो पेड़ उस डाली को पानी प्रोवाइड करता है, विटामिन्स प्रोवाइड करता है, मिनरल्स प्रोवाइड करता है, और जितनी भी आवश्यकता की चीज़ें होती है पेड़ उस डाली को प्रोवाइड करता है। और जब वो डाली पेड़ से जुड़ी हुई है तो वो डाली फल उत्पन्न करती है। तो बाइबल मेरे और आपको ये बोल रही, परमेश्वर पिता ने मुझे स्पष्ट ये शो किया अपने वचन में से कि जब हम अपने स्वयं की धार्मिकता को छोड़ करके, जब हम प्रभु यीशु मसीह के अनुग्रह पर और उनके क्रूस पर के पूरे कार्यों पर डिपेंड होते हैं कि प्रभु यीशु मसीह मैं अपना जीवन नहीं सुधार सकता, मैं अपना जीवन नहीं बदल सकता प्रभु, परंतु मैं पूरे मन से मैं आप पर विश्वास करता हूँ प्रभु, मैं आपके अनुग्रह में विश्राम करता हूँ, क्योंकि आप सच्ची दाखलता है, मैं आपकी डाली हूँ।
जो जीवन आप में बह रहा है प्रभु, वही जीवन मुझ में बह रहा है। अपने पवित्र आत्मा को मुझ में काम करने दीजिए। और जब आप प्रभु यीशु मसीह पर निर्भर होते हैं तब पवित्र आत्मा काम करते हैं और फिर आत्मा के फल वहाँ पे आते हैं, अर्थात प्रेम, कृपा, धीरज, भलाई, नम्रता, संयम, विश्वास, ये सारे फ्रूट्स आत्मा के 9 फल तब आते हैं जब आप यीशु रूपी डाली से, जो कि सच्ची दाखलता है, जब आप यीशु की डाली से जब आप जुड़े हुए हैं, सॉरी उस दाखलता से जुड़े हुए हैं, क्योंकि हम डाली हैं, यीशु दाखलता है। तो जब हम डाली से जुड़े हुए हैं, उसके अनुग्रह में जब हम डिपेंड हैं, उसकी जब हम क्रूस पर के पूरे कार्यों पर निर्भर हैं, तब आत्मा के कार्य वहाँ पे प्रकट होते हैं। एंड I guarantee, मैं ऐसा विश्वास करता हूँ और मैंने बहुत से लोगों के जीवन को अनुग्रह के द्वारा बदलते हुए मैंने देखा है। आप जितना भी ट्राई करिए, जितना भी आप अपने सेल्फ एफर्ट को लगाइए, आपके जीवन में जो एडिक्शन है, जो लत है, जो परेशानी है, आपके कार्यों के द्वारा वो नहीं छूट सकता। 100% ये नहीं छूटेगा। जब आप काम कर रहे हैं कि मुझे ऐसा करना है, सपोज एक एक्स नाम का व्यक्ति है, उसको सिगरेट पीने की एडिक्शन है, लत है, और वो बोलता है कि अब मैं सिगरेट नहीं पीऊँगा, ये आखिरी है, ये आखिरी है, तो उसके द्वारा रिजल्ट जो आता है शरीर के कम, अर्थात पूरी वहाँ पे लिस्ट दी हुई है। परंतु जब आप बोलते हैं प्रभु इस सिगरेट की लत को मैं नहीं छोड़ सकता, पर इसलिए कि अब मैं परमेश्वर की धार्मिकता हूँ मसीह यीशु में, मैं आपके अनुग्रह में विश्राम करता हूँ, प्रभु अपने पवित्र आत्मा को मुझ में फ्लो होने दीजिए, मुझ में कार्य करने दीजिए, और आपको वो सुपरनैचुरल शक्ति मिलेगी, वो अद्भुत शक्ति मिलेगी कि आपका जो लत है, जो एडिक्शन है, आपको पता भी नहीं चलेगा और वो प्रभु के अनुग्रह से वो टूट जाएगा। आप इसे ट्राई करके देखिए और यदि आपको ये ब्लेसिंग मिलती है, आपके जीवन में प्रभु कार्य करते हैं, तो ये टेस्टिमोनी हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए, मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए कि मैं इस टेस्टिमोनी को बहुतों के द्वारा मैं इस टेस्टिमोनी को शेयर करूं, क्योंकि टेस्टिमोनी शेयर करना बहुत ज़रूरी है। प्रेरितों के काम में लिखा हुआ है, वे मेमने के लहू के द्वारा, 12:9 में, प्रकाशित वाक्य 12:9 में, वे मेमने के लहू के द्वारा और अपने गवाही के वचन के द्वारा उस पर, शैतान के ऊपर उन्होंने विजय को प्राप्त की है। तो प्रिय भाई और बहनों, प्रभु के अनुग्रह पर विश्राम करिए। हर एक स्वयं की धार्मिकता से, शरीर के काम से, अपने स्वयं के कार्यों को छोड़ करके प्रभु पर विश्राम करिए। आप बोलिए प्रभु मैं नहीं कर सकता, पर आप कर सकते हैं, और आपने क्रूस में कार्यों को पूरा किया है प्रभु, और मेरा विश्वास आप पर है, आपके क्रूस पर के पूरे कार्यों पर है, आपके बहुमूल्य लहू पर मेरा विश्वास है प्रभु, और मैं आपके अनुग्रह पर विश्राम करता हूँ। और जब मैं विश्राम कर रहा हूँ तो मेरा विश्वास है प्रभु कि आप काम कर रहे हैं, क्योंकि जब सब्त के दिन में सब कोई विश्राम करते थे तब प्रभु यीशु मसीह कार्य करते थे, और जब प्रभु यीशु मसीह कार्य करते थे तो वो सुपरनैचुरल वर्क रहता था। वहाँ पे मिरेकल्स होते थे, मुर्दे जीवन पाते थे, अंधों ने दृष्टि पाई, लंगड़ों ने लंगड़े चलने पाते थे। कुबड़ी स्त्री ने दुष्टात्मा से छुटकारे को प्राप्त किया और जो व्यक्ति था उसने अपने लाइवलीहुड को, अपने उस हाथ को उसने वापस पाया। ये हमारे अनुग्रह से भरे हुए प्रभु यीशु मसीह हैं। तो प्रिय भाई और बहनों, जब आप विश्राम करते हैं तब परमेश्वर पिता कार्य करते हैं। तो मैं आप में से हर एक लोगों को चाहूँगा कि आप प्रभु के अनुग्रह में विश्राम करें और उस एक कार्य को करें जो मैंने आपको बोला। इब्रानियों 4 अध्याय और उसका 11वां पद, अतः उसके विश्राम में प्रवेश करने का प्रयत्न करें। Let us labour to enter into the rest of the Lord. उसके विश्राम में प्रवेश करने का प्रयत्न करें। तो यदि अभी तक आपने प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में अपना स्वयं का प्रभु और उद्धारकर्ता के रूप में ग्रहण नहीं किया है, प्रिय भाई और बहनों, ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल अपॉर्चुनिटी है जो प्रभु ने मेरे और आपको दी कि मैं और आप हम प्रभु यीशु मसीह को जान सके, उसके अनुग्रह को जान सके, उसके क्रूस पर के पूरे कार्यों का हम प्रभु यीशु मसीह के बारे में जो उन्होंने हमारे लिए किया। प्रभु यीशु मसीह को उनके जीवन में कोई भी गलतियां नहीं थी कि वो आकर के क्रूस में बलिदान हो। उनके जीवन में एक भी गलतियां नहीं थी और वो इस योग्य नहीं थे कि रोमी उन्हें कोड़ों से मारे, लोग उनके चेहरे पर थूके, लोग उनकी दाढ़ियों को नोचें। ये हमारी पाप थे, हमारे दंड थे, हमारी बीमारियां थी, हमारे सारे गंदे काम थे जिसको प्रभु यीशु मसीह ने अपने ऊपर ले लिया। बाइबल मेरे और आपको बताती प्रिय भाई और बहनों, यशायाह में, यशायाह 53 अध्याय और उसके 6वें पद में, वहाँ बाइबल बोलती हम तो सबके सब उस भेड़ों के समान थे जो भटक गए थे और सबने अपना अपना मार्ग ले लिया, परंतु जब यीशु मसीह आए और हमारे पापों के लिए वो क्रूस में बलिदान हुए, तब ये सेम पद पतरस ने अपनी पत्री में पतरस ने इसे कोट किया। पहला पतरस उसका 2 अध्याय और उसके 25वें पद में वहाँ बाइबल बोलती है हम सब भेड़ों के समान भटके हुए थे, परंतु अब हम अपने प्राणों के रखवाले और अपने प्राणों के शेफर्ड, वहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ शेफर्ड के पास हम लौट आए हैं। और वहाँ पे लौट आने के लिए जो शब्द है, जो वॉइस है, वो पैसिव वॉइस है। पैसिव वॉइस का मतलब होता है कि यीशु मसीह ने हमको लेकर के आया। एक्टिव वॉइस मतलब हम कर रहे हैं, पैसिव वॉइस मतलब something is being done on to us and we are not the one to do that. कुछ चीज़ें हमको हुई है पर करने वाले हम नहीं हैं, करने वाले प्रभु यीशु मसीह हैं। तो मैं चाहूँगा कि आप में से हर एक मेरे साथ इस छोटी सी प्रेयर को करें और प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में अपना स्वयं का प्रभु और स्वयं का उद्धारकर्ता के रूप में ग्रहण करिए। चलिए मेरे पीछे प्रेयर करिए। प्यारे पिता परमेश्वर, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ कि आपने मुझसे ऐसा प्रेम किए कि आपने मेरे लिए अपने प्यारे बेटे प्रभु यीशु मसीह को दे दिए। मैं धन्यवाद देता हूँ प्यारे पिता कि प्रभु यीशु मसीह मेरे लिए वो क्रूस में बलिदान हुए, मेरे सारे पापों को लेकर के वो क्रूस में मारे गए, परंतु मेरे धर्मी ठहरने के लिए प्रभु यीशु मसीह मृतकों के बंधन में से जी उठे। मैं धन्यवाद देता हूँ प्यारे पिता कि आज मैं उतना ही धर्मी हूँ जितने धर्मी प्रभु यीशु मसीह हैं। आज मैं उतना ही पवित्र हूँ जितने पवित्र प्रभु यीशु मसीह हैं। मैं धन्यवाद देता हूँ प्यारे पिता कि मेरे सारे पाप भूत, भविष्य और वर्तमान यीशु के लहू से धुल करके साफ, शुद्ध और पवित्र हो चुके हैं। मैं धन्यवाद देता हूँ प्यारे पिता कि अब मैं मसीह यीशु में नई सृष्टि हूँ। अब मैं परमेश्वर की धार्मिकता हूँ मसीह यीशु में। मैं धन्यवाद देता हूँ प्यारे पिता कि अब मैं अब्राहम का वंश हूँ। प्यारे पिता, यीशु मसीह मेरे प्रभु और मेरे उद्धारकर्ता हैं आज से युगानुयुग के लिए। धन्यवाद प्यारे पिता, प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन। यदि आपने ये प्रार्थना की है तो अब आप मसीह यीशु में नई सृष्टि हैं। अब आप परमेश्वर की धार्मिकता है मसीह यीशु में। अब परमेश्वर पिता आपको उतना ही धर्मी देखते हैं जितने धर्मी प्रभु यीशु मसीह हैं। अब परमेश्वर पिता आपको उतना ही पवित्र देखते हैं जितने पवित्र प्रभु यीशु मसीह हैं। तो प्रिय भाई और बहनों, इस पूरे आने वाले सप्ताह में, क्योंकि दिन बहुत ज़्यादा बुरे हैं और हमको बहुत ज़्यादा प्रभु की प्रोटेक्शन की मेरे और आपको ज़रूरत है, तो जब हम प्रोटेक्शन के लिए प्रेयर करते हैं तो आप प्रोटेक्शन को हाँ और आमीन के साथ प्रोटेक्शन को और प्रभु की ब्लेसिंग को अपने जीवन में, अपने परिवार में रिसीव करिए। इस पूरे आने वाले सप्ताह में परमेश्वर पिता आपको और आपके परिवार को हर एक प्रकार के कोविड-19 के वायरस से, हर एक प्रकार के डेल्टा वेरिएंट से, हर एक प्रकार के ब्लैक फंगस से और हर एक प्रकार के जाने और अनजाने खतरों से प्रभु यीशु मसीह के नाम से परमेश्वर पिता आपको प्रोटेक्ट करें। परमेश्वर पिता आपको आशीष देवें, अपने मुख का प्रकाश आपके ऊपर चमकाएं और हमेशा आप पर और आपके परिवार के ऊपर परमेश्वर पिता अनुग्रहकारी रहें। और ख़ास करके परमेश्वर पिता अपनी पहचान में, यीशु की पहचान में आपको और आपके परिवार को ज्ञान और प्रकाश की आत्मा देवे कि आप परमेश्वर के वचन में प्रभु यीशु मसीह को, अनुग्रह से भरे हुए प्रभु यीशु मसीह को देखें और देख करके प्रभु यीशु मसीह में और प्रभु यीशु मसीह के विश्वास में आप हमेशा आगे बढ़ते चले जाएं। May God bless you all. Thank you very much and shalom.